स्वामी जी, जो धर्म दर्शन आत्मा में विश्वास करता है वह अवश्य ही कर्म में विश्वास करता है, क्योंकि आत्मा जो शरीर में बंधी हुई है वो कर्म के कारण ही है। और पूरे विश्व में जितने भी धर्म दर्शन हैं उन्होंने कर्म को किसी न किसी अवस्था के रूप में माना है, लेकिन जैन दर्शन एक ऐसा दर्शन है जिसने बताया बाकायदा एक एक कर्म के एक एक परमाणु का हिसाब किताब बताया है, प्रकृति स्थिति प्रदेश अनुभाव के हिसाब से। और जैन धर्म कहता है कि जब कभी भी मन वचन काया कोई भी क्रिया करता है और आदमी कोई भी हर प्राणी क्रिया करता ही है, जैसा जैसा उसके पास साधन होता है, उस क्रिया के साथ के अंदर जो कुछ भी इस पूरे कॉस्मॉस के अंदर से चतुष्वर्षी पुद्गल होते हैं उनको खींचा जाता है, जो कि विज्ञान की भाषा में मासलेस पार्टिकल होते हैं, जिसका कोई वजन नहीं होता है, और वो खींच करके हमारे भीतर जो राग द्वेष है उसको दे दिया जाता है और फिर ये क्रमशः जो है घटबढ़ होता रहता है। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं हमारे सभी श्रोताओं की तरफ से कि अध्यात्म विज्ञान के अंदर वो कर्म कितने तरह के हैं, उनकी कर्म की जो है क्या-क्या कैटेगरी है, कौन-कौन सा कर्म जो है वो किस तरीके से जो है वो बंधता है, छूटता है और प्रभाव दिलाता है, और किस तरीके से आत्मा की तरक्की, आत्मा की अवनति के अंदर या शरीर के जो है सुख दुख के अंदर वो सहयोगी बनते हैं। कृपया थोड़ा खुलासा करके श्रोताओं को बताएं।
धन्यवाद। जय सच्चिदानंद। AdhyatmaVigyan के अंदर आठ प्रकार के कर्म बताए गए हैं और वो आठ प्रकार से कर्मों से मुक्त होना उसका नाम मोक्ष है। और वो आठ प्रकार के जो कर्म है उसमें दो ब्रांचेस है। चार प्रकार के कर्म को जैनिज्म में घाती कर्म कहते हैं और चार प्रकार के कर्म को जैनिज्म में अघाती कर्म कहते हैं। अभी पहले घाती और अघाती का मीनिंग समझ लें। घाती कर्म का हो, मतलब होता है आत्मा की अनंत शक्तियों को होते हुए भी घात करता है, अनुभव नहीं होने देता है, इसका नाम, इसका नाम है घाती कर्म।
अघाती कर्म का मतलब होता है आत्मा से जुड़े हुए नहीं है, ये मन वचन काया से भुगतान करने के कर्म है, जो सभी जीवों को करना ही पड़ता है। वो तो केवल ज्ञान के बाद भी रहेगा, निर्वाण तक रहेगा। तो घाती कर्म और अघाती कर्म की हमने परिभाषा बताने की कोशिश किया। जो आत्मा की अनंत शक्तियों को घात करता है, अनुभव में नहीं आना देता है, वो घाती कर्म है। अघाती कर्म का मतलब होता है जिससे आत्मा से मतलब नहीं है, मगर मन वचन काया के भुगतान से मतलब है, और वो तो करना ही पड़ेगा। ज्ञान हुआ, केवल ज्ञान हुआ, केवल दर्शन हुआ, फिर भी अघाती कर्म कभी क्षय नहीं होंगे, भुगतान करना ही पड़ेगा। उसके बाद जीवों का निर्माण होता है या तो रिवर्थ होता है। तो सबसे पहले अघाती कर्म, सबसे पहले घाती कर्म, जो आत्मा की अनंत शक्तियों को घात करता है होते हुए भी, वो चार प्रकार के कर्म है: ज्ञान आवरण, दर्शन आवरण, मोहनीय और अंतराय कर्म। तो ज्ञान आवरण, दर्शन आवरण, मोहनीय और अंतराय कर्म, ये चार प्रकार के कर्म है। उसमें से तीन कर्म है, ज्ञान आवरण, दर्शन आवरण, मोहनीय कर्म। इसका एक नाम है अज्ञान। और अंतराय कर्म का मतलब होता है अगर ये तीन कर्म लाइव है, ज्ञान आवरण, दर्शन आवरण, मोहनीय कर्म लाइव है, वहां तक आत्मा की अनुभूति का अंतराय ही होगा, आत्मा की शक्तियों के अनुभूति का अंतराय होगा। तो ये चार प्रकार के कर्म मैंने बताए, उसमें से तीन कर्म है उसको अज्ञान बोलते हैं, और जो चौथा कर्म है वो सिर्फ अज्ञान होने के नाते हम आत्मा का अनुभव, उनकी शक्तियों का अनुभव नहीं करते हैं, वो अंतराय कर्म है। तो उसमें पहला है ज्ञान आवरण कर्म। वो ज्ञान आवरण कर्म का मतलब होता है हम खुद को ही नहीं जानते हैं, हम खुद की शक्तियों को ही नहीं जानते हैं, हम खुद के स्वभाव को ही नहीं जानते हैं, हम खुद अपने अस्तित्व को ही नहीं जानते हैं। तो कहने का मतलब है कि हम अपने को ही नहीं जानते हैं, अपने स्वभाव और शक्तियों को ही नहीं जानते, उससे बड़ा अज्ञान क्या हो सकता है। और यही अज्ञान हम आत्मा को न मान के शरीर को मानते हैं कि मैं शरीर हूं, मैं शरीर को चलाने वाला हूं और शरीर जो भुगतान करता है वो मैं भुगतान करता हूं। तो कहने का मतलब कैसे भी करके हम आत्मा को अगर शब्द से भी जानते हैं तो वो जानकारी भी आध्यात्म के मार्ग में प्राइमरी और बहुत छोटी है। ज्ञान जानने का मतलब होता है हर अवस्था में जागृति में रहना कि मैं शुद्ध आत्मा हूं, मैं चेतन हूं, मैं अविनाशी हूं और मैं हर प्रकार की अनंत शक्तियों वाला हूं। मतलब ये मैं हूं, अगर ये जागृति रहेगी तो भीख और भय रहेगा
नहीं रहे,
फिर कुछ प्राप्त करना कुछ नुकसान करना ये सब्जेक्ट रहेगा नहीं रहेगा।
नहीं।
जन्म जीवन मृत्यु सब्जेक्ट रहेगा नहीं रहेगा। कर्म बांधने का है, कर्म की भुगतान करना है, वो सब्जेक्ट रहेगा नहीं रहेगा। तो सबसे पहला है ज्ञान आवरण। तो इसको मिटाने का साधन है हम ज्ञान को जाने। ये ज्ञान आवरण का मतलब होता है हम ज्ञान को ही नहीं जानते हैं, और ज्ञान का मतलब होता है खुद का स्वरूप, खुद का स्वभाव और खुद की क्वालिटी। और वो जानना एक प्राइमरी बात है, जागृति में रहना वो इंपॉर्टेंट बात है। आध्यात्मिक परिभाषा में ज्ञान शब्द लाइव ज्ञान को ज्ञान बोलते हैं, बाकी ज्ञान को नॉलेज और इंफॉर्मेशन बोलते हैं। और नॉलेज और इंफॉर्मेशन को प्राइमरी बोलेंगे या तो शुष्क ज्ञान बोलेंगे। जो ज्ञान काम में ही नहीं आता है, जो ज्ञान उपयोग में ही नहीं रहता है, वो ज्ञान का मतलब क्या है? तो सबसे पहले ज्ञान आवरण कर्म, वो मैंने विस्तार से बताया, और ज्ञान आवरण कैसे निकाला जाएगा वो भी मैंने बताया कि मैं मैं चेतन हूं, मैं अविनाशी हूं, मैं सभी प्रकार की अनंत शक्तियों वाला हूं, मैं जन्म मरण से मुक्त हूं, मैं सर्व प्रकार के देहाध्यास से भी मुक्त हूं। तो ये ये जागृति रहना वो ज्ञान आवरण को तोड़ने की बात है, तोड़ने की प्रक्रिया या तो नाश करने की प्रक्रिया है। दूसरी बात, दर्शन आवरण। दर्शन आवरण का मतलब क्या है? आज मैंने भारतवर्ष के इतने सारे किताबें पढ़े, ग्रंथ पढ़े, शास्त्र पढ़े, बहुत सारे साधु संत सन्यासियों को मैं प्रत्यक्ष रूप से मिला, मगर किसी ने दर्शन की व्याख्या सिंपल परफेक्ट नहीं बताई।
आप जब दर्शन की बात करेंगे तो पूरी किताब दे देंगे आपको, तीन तीन सौ पन्ने की, पांच सौ पन्ने की किताब पढ़नी पड़ेगी, तब आपको दर्शन मालूम होगा। भाई हमारा जैन दर्शन, वैष्णव दर्शन, शिव दर्शन, स्वामीनारायण दर्शन, चार्वाक दर्शन, वेदांत दर्शन। तो मेरा कहने का मतलब है, दर्शन शब्द यहाँ जो लगाया गया है वो दर्शन शब्द अज्ञानता का प्रतीक है। यहाँ दर्शन का मतलब कोई धर्म की परिभाषा नहीं है। जैसे ज्ञान आवरण, ऐसे दर्शन आवरण है। ये अज्ञानता का प्रतीक है, ये कोई धर्म की फिलोसॉफी का प्रतीक नहीं है। तो यहाँ दर्शन आवरण का मतलब होता है ये दुनिया का सनातन सत्य, जो कुदरत, जिनको हम छह तत्व कहते हैं, कुदरती कानून जिसको हम यूनिवर्सल ट्रूथ लॉ कहते हैं, जो सबके लिए कंपलसरी है, और उनसे बनी हुई अवस्थाओं को हम कुदरती रचना बोलते हैं। तो ये तीन चीजों को यथार्थ रूप में समझना, छह तत्व को, कुदरती कानून को और कुदरती रचना को यथार्थ रूप से समझना, इसका मतलब है प्राइमरी दर्शन। और हर अवस्था में जन्म से मौत तक की मन वचन काया की हर अवस्था में इनकी जागृति रखना कि कौन सी जागृति, कि ये जो शरीर है और शरीर के माध्यम से ये पांच इंद्रियों से दुनिया का भी अनुभव होता है, तो आत्मा के अलावा मन वचन काया और पांच इंद्रियों से जो कुछ भी सृष्टि अनुभव में आती है, ये पूरी सृष्टि छह तत्वों से बनी है, छह तत्वों से ही चलती है, और हमारा मन वचन काया भी छह तत्वों से ही बना है। सो पिंडे सो ब्रह्मांडे। तो पहले छह तत्वों को समझना, और छह तत्वों को मैं सिंपल भाषा में बता देता हूं ताकि कंफ्यूजन न हो जानने वाले को। छह तत्व, सबसे पहला तत्व है चेतन यानी आत्मा। दूसरा तत्व है जड़ यानी पांच इंद्रियों से जो अनुभव में आता है और मन वचन काया जिससे बना है वो जड़ तत्व है। ये सब जड़ तत्वों की अवस्थाएं हैं। तो दूसरा तत्व है जड़ तत्व। तीसरा तत्व है गति सहायक, मोशन, मूवमेंट। ये सूर्य, चंद्र, तारा, ग्रह, नक्षत्र, हर चीजें, पवन, पानी, इंसान, ब्रीदिंग, ब्लड सर्कुलेशन, ये सब मूव होता रहता है कंटिन्यूअस। तो गति सहायक तत्व।
चौथा तत्व है स्थिति सहायक तत्व। स्थिति सहायक का मतलब होता है स्थिर होना। तो ये गति सहायक और स्थिति सहायक तत्व दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। अगर रोड स्थिति सहायक है तो उसके ऊपर चलने वाले व्यक्ति कहो, कार कहो, two wheeler, three wheeler, four wheeler कहो, वो गति सहायक के रूप में काम कर सकता है। अगर हमारे बॉडी के अंदर ऑर्गन स्थिति सहायक है तो उसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन, एयर सर्कुलेशन और डाइजेस्टिंग प्रोसेस, ये गति सहायक होती है। तो गति और स्थिति सहायक दोनों एक दूसरे का पूरक तत्व है। पांचवा तत्व है समय तत्व, टाइम। हम टाइम को भूत, भविष्य और वर्तमान के रूप में जानते हैं। वास्तव में समय तत्व एक तत्व है जो परमानेंट होता है और प्रेजेंट होता है। हम इसको अवस्था के रूप में नाखेंगे, नापेंगे तो फिर उसमें भूत, भविष्य और वर्तमान आएगा। वास्तव में समय तत्व तो हमेशा वर्तमान ही होता है, मगर हमारी सोच, हमारी दृष्टि के मुताबिक ये पहले हो चुका है और ये बाद में होने वाला है, इस प्रकार की सोच के अधीन हमने समय तत्व को तीन हिस्सों में बांटा। तो इसीलिए वास्तव में समय तत्व से ही जीवन की, व्यवहार की हर अवस्था हम समझ समझ पाते हैं। आयु आयु कर्म से लेकर हर अवस्था में हमको समय तत्व चाहिए। बिना डेट और बिना समय हम किसी का आयुष्य वगैरह या व्यवहार हमारा चल ही नहीं सकता है बिना समय तत्व। तो ये पांचवा तत्व है समय तत्व। और छठा और लास्ट तत्व है स्पेस, आकाश। ये जो कुछ भी हो रहा है वो स्पेस में हो रहा है। अगर स्पेस नहीं होता, अवकाश नहीं होता है, तो काम कैसे बनेगा? ये इंसान जो हिलता जुलता है, पूरी दुनिया जो हमको हिलती जुलती लगती है because of space. ये सूर्य, चंद्र, तारा, ग्रह, नक्षत्र जो घूमता रहता है, किसमें घूमता है? स्पेस में। हमारे शरीर के अंदर भी हम पानी पीते हैं, हवा लेते हैं, खुराक खाते हैं और फिर ब्लड सर्कुलेशन होता है। तो ये सब कुछ होता है क्योंकि स्पेस है। तो स्पेस तत्व is a permanent, मगर वो अवस्था में हमको सहायक बनता है। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो छह तत्व है, इसका एक नाम है कुदरत। ये दुनिया कुदरत से बनी है और कुदरती उनको चलाती है, यानी छह तत्व से चलती है। और हमारा मन वचन काया भी छह तत्वों से ही बना हुआ है और छह तत्वों से ही चलता है। पूरी ब्रह्मांड का उत्पत्ति और ब्रह्मांड को चलना, अस्तित्व, वो छह तत्वों के आधार से है। तो इसका एक नाम है कुदरत। फिर दूसरा आता है कुदरती कानून, लॉ ऑफ नेचर।
ये क्या काम करता है इस ब्रह्मांड के अंदर, इस सृष्टि के अंदर? उनका काम है हर हर अवस्थाओं को जो परिवर्तन होता रहता है हर अवस्था में, तो हर अवस्था को, हर सिस्टम को वो सहायक बनता है। कैसे सहायक बनता है कि कानून के मुताबिक तो दिन रात नहीं होंगे, ठंडी गर्मी बारिश नहीं होंगे, ये सूर्य चंद्र स्टार्स ग्रह नक्षत्र ये भर्ती उठ होती है, ये सब कुछ कानून के मुताबिक है, किसी के मर्जी के मुताबिक नहीं है। कभी अर्थक्वेक होना, कभी बाहर आना, कभी लावा रस निकलना, कभी समंदर के लहरें बड़ी बड़ी उठना, कभी बिल्कुल बारिश नहीं गिरना, कभी अगन ज्वाला भी होना पृथ्वी के ऊपर, ये सब कुदरती कानून से होता है, किसी की मर्जी से नहीं होता है। तो हमारा हम हम भी जो कर्म करेंगे इंसान के रूप में, इनकी भुगतान भी तो कानून से होती है। क्या हम कर्म बनाएंगे और हम ही रिजल्ट नक्की करेंगे कि ये कर्म का क्या फल मिलने वाला है? क्या हम डिसाइड कर सकते हैं? क्या रामकृष्ण महावीर भी अपने कर्मों का फल डिसाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए जो कर्म का कानून है, कर्म का सिद्धांत है, वो इस बाह्य जगत के अंदर सर्वोपरि है, उससे ऊपर कोई है नहीं और हो सकता भी नहीं है। मगर आत्मा का वो ऊपरी नहीं है। कर्म का कानून आत्मा का ऊपरी नहीं है। कर्म का कानून जो कर्म बनाएंगे उसके फल देने तक ही उनकी power से, आत्मा का वो कंट्रोलर नहीं है। अगर आत्मा का कंट्रोलर होगा तो फिर मोक्ष में कैसे जाएगा? तो इसीलिए ये कानून जो है कुदरत का, वो हमारे सबके लिए बाह्य जीवन के अंदर कुदरत का कानून सर्वोपरि है और अभ्यंतर जीवन के अंदर आत्मा तत्व स्व सर्वोपरि है। जड़ व्यक्तियों को संचालन करने में कुदरत का कानून सर्वोपरि है। एक चेतन का अस्तित्व है, उसमें अनंत शक्ति वाला जो है चेतन है, वो खुद ही स्वयं संचालक है, इसका कोई सर्वोपरि नहीं है। इसीलिए हम अपने जीवन के अंदर जब ऐसे कानून को समझेंगे तो हमको मालूम होगा कि पूरी सृष्टि, पूरी दुनिया, हमारा जन्म, जीवन, मृत्यु, सभी अवस्थाएं वो कुदरती कानून के मुताबिक तो है।
मगर हम इसको नहीं जानते हैं, नहीं मानते हैं, और हम कहते हैं कि मैंने किया, मैंने सोचा, मैंने बोला, सामने वाले ने बोला, सामने वाले ने किया, ये मेरा है, तेरा है। बस यही अज्ञानता से राग द्वेष होते हैं, कर्म बनते हैं और कुदरत हमको कर्म का फल देती है, और ऐसे जन्म मरण चलता ही रहेगा। तो ये कुदरत का कानून है, सब कुदरती कानून से चलता है। और तीसरी बात है कुदरती रचना। कुदरती रचना का मतलब क्या है? कुदरती रचना का मतलब होता है ये मन वचन काया सहित ये पांच इंद्रियों से जो भी सृष्टि अनुभव में आती है, ये सभी रचना कुदरत की है। कोई गुस्सा करता है, कोई प्रेम करता है, कोई हेल्प करता है, कोई नुकसान करता है, कोई देता है, कोई लेता है, किसी की उत्पत्ति होती है, किसी का नाश होता है। ये सब कुछ जो हमको परिवर्तन दिखता है, सूर्य, चंद्र, तारा, ग्रह, नक्षत्र, भरती ओट, तेजी मंदी, कर्म और कर्म फल, ये सब कुदरती रचना है, किसी के कंट्रोल में नहीं है। तो आइए हम इसको कुदरत, कुदरती कानून और कुदरती रचना के रूप में समझने की कोशिश करें।